Welcome to everyone, स्वागत है आप सभी लोगों का इस इम्पोर्टेंट सेशन में। इस वीडियो में UP TGT PGT के लिए ज्योग्राफी भूगोल से संबंधित फाइव इम्पॉर्टेंट एमसीक्यू का डिस्कशन किया जाएगा। यह टेस्ट एट है। यदि आपने टेस्ट वन टू सेवन नहीं देखा है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, आप वहां से देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का important session. Question number one है, निम्नलिखित में से किसने गहन पारिस्थितिकी डीप इकोलॉजी शब्द का प्रयोग किया? ऑप्शन है ओडम ने, रॉनकियर ने, क्लीमेंटस ने, अर्निस नेस ने। गहन पारिस्थितिकी शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किसने किया? इसका सही आंसर होगा option D, Ernst Næss. Ernst Næss ने गहन पारिस्थितिकी डीप इकोलॉजी शब्द का प्रयोग सर्वप्रथम किया। इसकी व्याख्या देख लेते हैं। गहन पारिस्थितिकी डीप इकोलॉजी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग नॉर्वे के दार्शनिक अर्निस नेस ने किया था। गहन पारिस्थितिकी पर्यावरणवाद से संबंधित है। यह प्रकृति केंद्रित इकोसेंट्रिक दर्शन या क्रांतिक पर्यावरणीय आंदोलन की विचारधारा है, जिसके अनुसार भूमंडलीय पारिस्थितिकी तंत्र में मनुष्य तथा अन्य जीवों, पौधों एवं जंतुओं को एक समान समझा जाता है। गहन पारिस्थितिकी मानव को अन्य प्रजातियों, पौधों तथा जंतुओं से अधिक महत्वपूर्ण नहीं मानती। अर्थात गहन पारिस्थितिकी के अंतर्गत पृथ्वी पर सभी प्रजातियों, चाहे मानव या जंतु एवं पौधे हों, को बराबर महत्व देती है। गहन पारिस्थितिकी यह मानती है कि प्रकृति नेचर तथा मनुष्य एक ही सिक्के के दो पहलू हैं। इस तरह यह इस भ्रम को दूर करती है कि प्रकृति तथा मनुष्य एक दूसरे से अलग हैं। गहन पारिस्थितिकी का मुख्य विषय यह है कि हम पृथ्वी का एक हिस्सा हैं, न कि उससे अलग हैं। अर्निस नेस ने विभिन्न क्षेत्रों में घनिष्ठ संबंध स्थापित किया, यथा व्यक्तिगत एवं सामाजिक परिवर्तन, विज्ञान एवं अध्यात्मवाद, अर्थशास्त्र एवं पारिस्थितिकी। क्वेश्चन नंबर टू है, हेलियोसेंट्रिक सिद्धांत सूर्य केंद्रीय सिद्धांत का प्रतिपादन निम्नलिखित में से किसने किया? ऑप्शन है कॉपरनिकस, टॉलमी, लाप्लास, चैम्बरलिन।
इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए कॉपरनिकस। कॉपरनिकस ने हेलियोसेंट्रिक सिद्धांत, सूर्य केंद्रित सिद्धांत का प्रतिपादन किया। हेलियोसेंट्रिक सिद्धांत, सूर्य केंद्रीय सिद्धांत का प्रतिपादन कॉपरनिकस द्वारा किया गया था। इस सिद्धांत में सूर्य को ब्रह्मांड के केंद्र में माना गया। क्वेश्चन नंबर थ्री है, हम्बोल्ट ने अपने भौगोलिक अध्ययनों में निम्नलिखित में से किसको वरीयता प्रदान की? ऑप्शन है क्रमबद्ध भूगोल, प्रादेशिक भूगोल, भौतिक भूगोल, मानव भूगोल। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए क्रमबद्ध भूगोल। हम्बोल्ट ने अपने भौगोलिक अध्ययनों में क्रमबद्ध भूगोल को वरीयता प्रदान की। इस क्वेश्चन की व्याख्या देख लेते हैं। तो देखिए, हम्बोल्ट ने भौगोलिक अध्ययनों में क्रमबद्ध भूगोल को वरीयता प्रदान की। हम्बोल्ट ने अपने अध्ययन के लिए आनुभविक विधि, क्रमबद्ध विधि, तुलनात्मक विधि एवं कार्टोग्राफिकल विधि का प्रयोग किया था। क्वेश्चन नंबर फोर है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सत्य है? ऑप्शन है संयुक्त राज्य अमेरिका में ट्रक फार्मिंग से आशय कपास उत्पादन से है। संयुक्त राज्य अमेरिका में ट्रक फार्मिंग से आशय दुग्ध उत्पादन से है। संयुक्त राज्य अमेरिका में ट्रक फार्मिंग से आशय मक्का उत्पादन से है। संयुक्त राज्य अमेरिका में ट्रक फार्मिंग से आशय कृषि के साथ फल एवं सब्जियों के उत्पादन से है। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी, संयुक्त राज्य अमेरिका में ट्रक फार्मिंग से आशय कृषि के साथ फल एवं सब्जियों के उत्पादन से है। इस क्वेश्चन की व्याख्या देख लेते हैं। संयुक्त राज्य अमेरिका में ट्रक फार्मिंग से आशय कृषि के साथ फल एवं सब्जियों के उत्पादन से है। संयुक्त राज्य अमेरिका में ट्रक फार्मिंग का आशय कृषि के साथ साथ फल एवं सब्जियों के उत्पादन से है। यह कृषि नगरीय क्षेत्रों के समीप अधिक प्रचलित है। क्वेश्चन नंबर फाइव है और इस सेशन का लास्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे काली मृदा ब्लैक सॉइल कहते हैं? ऑप्शन है पॉडजॉल, लैटराइट, चेरनोजम, पेडोकॉल। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी चेरनोजम।
काली मृदा को चेरनोजम भी कहते हैं। इसकी व्याख्या देख लेते हैं। काली मृदा, काली मिट्टी को रेगुर मिट्टी, काली कपास की मिट्टी, ट्रॉपिकल ब्लैक अर्थ एवं ट्रॉपिकल चेरनोजम आदि नामों से भी जाना जाता है। काली मृदा ब्लैक सॉइल कपास के उत्पादन के लिए भी प्रसिद्ध है। तो ये थे आज के फाइव इम्पॉर्टेंट एमसीक्यू। यदि आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे। Thank you.